पैसा एक ऐसी चीज है जो आज हर किसी की ज़रूरत है लेकिन पैसे की सही समझ हर किसी को नहीं है सब कोई पैसा पा लेते हैं लेकिन पैसे की समहाल ठीक तरीके से कर पाना पैसे को ठीक तरीके से बज़त कर पाना पैसे की ठीक तरीके से खर्च कर पाना इतने गहराई से जो लोग सोचते हैं वो लोग पैसे को संभाल बिल लेते हैं और पैसा पाने के सिर्फ वो सिर्फ तीन ही करीके हैं शाहे दुनिया में कहीं भी जाकर आप देख लें क्लियर करूंगी इस चीज को थोड़ा सा पैसे की सही स्टड़ी होना वही जरूरी है पर उससे पहले रिक्रेस्ट ज़रूर है कि अगर सबस्क्राइब का बटन नहीं क्लिक किया है तो उससे जरूर क्लिक करें और इस वीटियों को शेर भी करें ताकि लोग तर पहुँचें अब पैसा पाने के तीन तरीके कौन से हैं सबसे पहला तरीका है सबसे पहला तरीका है किस्मत किस्मत से किसी को पैसा मिल जाता है किसली बाप दादा की दौलत मिल या कोई बच्चा ही पैदा हुआ है तो ऐसे रिच फैमली में पैदा हुआ है कि साथ कुष्टे बैठके खा लें यह किस्मत है किस्मत लेकिन ये इस दिस्म जो है वो हर किसी की नहीं है क्योंकि एक ही टैंग पे एक बिखादी के घर में भी बच्चा पैदा हो रहा है और ए उसी टैंग, उसी समय, उसी पन एक कडोड बती के घर में भी बच्चा पैदा हुआ है कहां मिलती है कुलियां डोनर एक ही टैंक पे पैदा हुए है लेकिन एक सुने के चमच मूँ मेले का पैदा हुआ है और एक जहां खाने के लाले है उस घर में पैदा हुआ है यह किस्मत है और किस्मत पे किसी का जोगा नहीं है किस्मत बनी अपने आपके कर्मों के हिसाब से है यह किसी की भी हो सकती है और दूसर तरीका आता है मेहनत मेहनत भी दो तरह के से हो गई शरीरिक मेहनत हो गई रिक्षे वाला भी कर रहा है मोची भी कर रहा है काम वाली बाई भी कर रही है यह मेहनत कर रहा है शरीरिक या फिर बौदिक मेहनत दिमाख लगा रहे हैं दिमाख को सही तरीके से लगाया एमांदारी से लगाया उसकी पैसा आएगा और अगर गलत कामों में लगाया गुआचो रुटेकारी बौदिक मेहनत कहीं मिक्स है बौदिक ऑद शरीर मेहनत एक तीसरा तरीका भी है ना आपकी किस्मत है ना आपसे मेहनत होती है और आप बैट साहिए भीख मांगना भीख मांगर गुजारा करना बिखारी वी अमिय हैं पैसे वाली हैं पैसे तीन तरीके हैं पैसे आप देखें आपके पास किस तरीके से पैसा आना चाहता है किसमत से आता है मेहनत से आता है या भीख मांगर आता है आप लोग स्वस्त रहें